दोस्तों, आप सभी का स्वागत करता हूं एक नए एपिसोड में। हम बात करेंगे इस एपिसोड में Bollywood बहुत ज्यादा ठंडा हो चुका है दोस्तों। सिंगल स्क्रीन्स बंद हो गए हैं, ताले लग गए हैं एक बार फिर से, और ऐसा लगता है कि ये नज़ारे हम पहले भी देख चुके हैं। जी हाँ दोस्तों, हम सभी देख चुके हैं जब कोरोना वायरस पूरा फैला था, लॉकडाउन लग गया था, तो Bollywood की फिल्में लगातार back to back flop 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 पे फ्लॉप हो रही थी। सिनेमाघर के मालिक दोस्तों बहुत परेशान थे। बहुत सारे ऐसे सिंगल स्क्रीन्स वाले थे जो अलग अलग व्यापार करने लगे थे, क्योंकि सिनेमा कोई आ नहीं रहा था, सिनेमा पब्लिक देख नहीं रही थी, ओटीटी पे बहुत सारी ऑडियंस चली गई, बड़े पर्दे पे ऑडियंस नहीं आ रही थी। उसके बाद दोस्तों आती है एक फिल्म, pathaan फिल्म आती है जो सब कुछ बदल के रख देती है। pathaan उस वक्त पे आती है जब बहुत सारे सिंगल स्क्रीन्स पे ताले लगे थे, तो pathaan उस ताले को खुलवाती है और जब रिलीज होती है तो पब्लिक सिनेमाघर आती है। फिर थिएटर मालिकों को लगता है कि भैया अब हमारा व्यापार होगा, अब हम अपना पेट पाल सकेंगे फिल्म लगाकर। और जितने भी सिंगल स्क्रीन्स में जो स्टाफ काम करते हैं उनकी सैलरी नहीं मिल रही थी, जो सिंगल स्क्रीन्स के आसपास दुकानें लगाते हैं उनका बिजनेस ठप था कोरोना के टाइम, कोरोना वायरस जब फैला था लॉकडाउन के टाइम पे। लेकिन pathaan आई और बहुत बड़ी हिट हुई। उसके बाद लगा कि चलो भाई अब Bollywood की फिल्में चलेगी। फिर एक दो फिल्में चली, फिर लगातार फ्लॉप होनी शुरू हो गई। फिर गदर टू आके चली दोस्तों सिंगल स्क्रीन्स में, जबरदस्त चली गदर टू आके। और फिर जवान आती है shahrukh khan की, और pathaan से भी ज़्यादा चलती है जवान दोस्तों। फिर एनिमल आके बिजनेस करती है और कुछ एक दो फिल्में, लेकिन इसके अलावा बहुत सारी फिल्में फ्लॉप रही। अभी लास्ट ईद पे दोस्तों सिंगल स्क्रीन्स के जितने भी थिएटर मालिक हैं उन्हें लगता था कि भाई बहुत कमाई होगी, दो फिल्म आ रही है, मैदान आ रही है, चलो मैदान ना चले, बड़े मियाँ छोटे मियाँ आ रही है जो कि एक बहुत बड़ी इवेंट फिल्म है। दो दो स्टार हैं, टाइगर श्रॉफ हैं, अक्षय कुमार हैं, जिन्हें सिंगल स्क्रीन की ऑडियंस देखती है। लेकिन भाई साठ करोड़ के अंदर बड़े मियाँ छोटे मियाँ खत्म हो गई, अंठावन पचपन करोड़ के आसपास में खत्म हो गई बड़े मियाँ छोटे मियाँ, और इंडस्ट्री शॉक में चला गया। और थिएटर मालिकों का हाल एक बार फिर से वैसा ही हो गया है, ठीक वैसा ही हो गया है जैस-, जैसे लॉकडाउन के वक्त पे था। अब सिनेमा घर के मालिक कह रहे हैं कि भाई कोई बड़ी फिल्म आ भी नहीं रही है, और आप सभी को पता है कि इस वक्त पे कहीं न्यूज़ भी नहीं है कि कोई बड़ी फिल्म आ रही है, एकदम Bollywood ठंडा हो गया है और कोई बड़ी फिल्म रिलीज होने वाली भी नहीं है दोस्तों। जो सिंगल स्क्रीन्स के, के जो थिएटर मालिक हैं बेचारे, उनका बिजनेस चले। बहुत सारे तो भोजपुरी सिनेमा लगा रहे हैं, पुरानी फिल्म लगा के चला रहे हैं, फिर भी ऑडियंस नहीं आ रही है दोस्तों। तो ये हालात हो गया है। तो क्या अब एक बार फिर से shahrukh khan Bollywood को जिंदा करेंगे दोस्तों? एक बहुत बड़ा सवाल है, क्योंकि shahrukh khan इस साल नहीं आ रहे। जब pathaan आई थी और pathaan 500 करोड़ का बिजनेस की, 500 करोड़ का बिजनेस की, तो लोगों को लगा कि 500 करोड़ तो हलवा है। लेकिन भाई जब फिल्में 100 करोड़ नहीं कर पा रही है तो लगता है 500 करोड़, और कहाँ ये अंठावन साठ करोड़ Bollywood की फिल्में नहीं कर रही है।
और 2024 में तो Shahrukh Khan की कोई फिल्म रिलीज नहीं हो रही है दोस्तों, और ना ही सलमान खान की कोई फिल्म रिलीज हो रही है। तो 24 बहुत बुरे दौर से गुजरने वाला है दोस्तों। Bollywood के इतिहास में 2024 को लिखा जाएगा कि ये बहुत ही खराब दौर से गुजरी है 2024 दोस्तों। और 2025 जब आएगी तो उम्मीद जगेगी, क्योंकि 25 में Shahrukh Khan की एक या दो फिल्म आ सकती है। एक तो कंफर्म है, डायरेक्टेड सिद्धार्थ आनंद और सुजय घोष की फिल्म the king, और इसके अलावा pathaan 2 भी लाइनअप में है। pathaan 2 को लेके बहुत बड़े न्यूज़ है दोस्तों, मैं आपको बहुत जल्द दूंगा, एक बार क्लियर हो जाए वहां से तो। तो भाई अब यही दो फिल्म है, फिर सलमान खान की सिकंदर है, फिर बुल है, और आमिर खान की इस साल आ रही है सितारे ज़मीं पे। क्या पता ये फिल्म चलेगी, ड्रामा फिल्म ऑडियंस देखेगी या नहीं देखेगी। अक्षय की बहुत सारी फिल्में, फ्रेंचाइज फिल्में हैं, हाउसफुल है, welcome है, ये सारी फिल्में हैं दोस्तों। तो अब थिएटर मालिक करे तो क्या करे? अभी आप देखें क्या हालात हो गया है, एकदम ताले लग गए हैं, कोई फिल्म है ही नहीं चलाने के लिए। और ईद पे लगा था कि बहुत कमाई होगी, तो कमाई हो नहीं पाई। तो भाई अब क्या होगा Bollywood का, कौन बचाएगा Bollywood को? Shahrukh Khan, सलमान खान या इस साल क्रिसमस में आमिर खान आके बचा लेंगे? कमेंट करके बताएं और देखते रहें FF NEWS दोस्तों। जो भी जानकारी होगी मैं आप सभी को अपडेट करता रहूंगा। मुझे उम्मीद है कि आपको एपिसोड पसंद आया होगा। कमेंट करके अपनी राय लिख सकते हैं। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद। नमस्कार।